कि दियर इस्टुडेंट्स कल हमने विश्रन परासन विश्रन दाप नियूंता और डीपीडी ओपी और टीपी के अंदर संबन पराता है आज हम यह देखेंगे कि पौदों में पानी का अक्षोशन कैसे होता है क्या उसका मार गए पौदे किस तरह से पानी को अक्षोशित कर करते हैं इसके बारे में अधियन करेंगे सबसेरे पहला क्यों जया यह तो बर्सात से बहुता हुआ है glews को मिलता नहीं इतना ज्यद्व में नहीं आता है क्योंगत बहुता हूँ जल होता है और उसका वह पारहान चाल जाता है feel pleasure다고 रूप से बंदिक जल केमिकली बॉन्डेट बॉटर यह जल में सोडियम साल्ट गुरे होते हैं और बहुत से साल्ट गुरे होते हैं साल्ट गुरे होने के कारण इनका कंसेंट्रेशन अधिक हो जाता है और साल्टी हो जाता है जिसके कारण यह पानी एब्सॉर्ब नहीं होता यह वाटर वाटर वह जाता है यह वाटर अंडर गर्वाटर वाटर ऑद रुट वाटर बेटर रूटर लेवन को बढ़ाता है तो यह विलूट के लिए नहीं होता है फिर कौन सा वाटर इंपोर्टेंट होता है जो पास पास आ रहेंगी इसके बीच में देखें तो यह बहुत ही पतले भ्यास की या बहुत ही कम डामेटर की एक ट्यूप लाइक स्ट्रक्चर बन जाती है इसको हम कैपिलरी कैपिलरी या केशी या केशी का कैए केशीी यह कैमिस्ट्री के प्रकॉइटर वृति एक सिरा पानी केंटर लूबा रहा है सिरा पानी सिरा लूम पानी अपनी के उपर आता है इसी लिए हम केशी के जल Çünkü काम मेंय लेए वीड़न उन्हें के लेए उपर से barrier नहीं होगता है तो 99 पर सेंट गेमले और थे माले बातर अब हमारे पास 이क्स टॉफिक है कि वह कई कि इसका मार्व वाटर का कैसे होगा क्या श्क्रेश होगा कि ठेक्जान से देखना एक रूट की स्ट्रेक्टर बता इसमें यह रूट नारे यह साइटोक्लाज्म आरफी गडमा इसने बने में यहां से को प्रॉट्टेक्स में फिर इंडोडर्पीस पहले साइकल और जायलों यह सब्सक्राइब तो देखें जो साइटो क्लाइब होता है इसकी सांद्रता या कंसंट्रेशन ज्यादा होता है जब कि स्वाइल वाटर है इसकी कंसंट्रेशन कम होती है अधिक संत्रता से गहां यहां से जो वाटर यह सोईल वाटर के अंदर आजाए वाटर किसम आगयां रूटर के अंदर एंडर सुनिए है जो साइटोफ गलाज होता है उसकी कंसंट्रेशन अग्सकी को दिख जोती है इसके कारण एंड़ व्याच्किन पानी आया तो पतला हो गया मतलब इसकी कंसेंट्रेशन कम होगी लेकिन तो यहां से द्वारा पानी जो है लोड कंसेंट्रेशन तो हाई कंसेंट्रेशन थी किसी प्रिकार एसे भी सेल में आता है वी से से इसल में और इसल माने बाद एंडोडर्विस के कॉशिगाय होती है जिसे मार्ग कोशिगा या पैसे सैल कहते हैं जहां पर डिपोजिशन नहीं हो पाता सुबह रिकार एंडर पानी पॉजिशन नहीं होता है तो पानी उस मार्ग सेंदर करता है और जायलम तक पहुंसता है और या पानी उपर की बढ़ जाता है इसको कैसे बहुतर की कॉस्टरेशन कम होती है जब हो उसकी जानेटेशन साइटोप्लास्या की अंदर एंटर करता है ब्रिवेश करता है गिसरेel बार मुथcía ऊता था कॉछ यहां से यहां तक आया इसको पत कहते हैं अब कैसे सबसे पहला आया रूटेयर दूसरा आया एपिवलेमा यह साड़े मार्ग हैं फर्स्ट सेकेंड एपिवलेमा थर्ड आया और एक्सेल भाया फोर्थ हैं इंड़ोडर्मिस में फिट आया फैरिसाइकल में और शिक्स में यह अर्था जालम में आता है तो आप से इनकाज़े कि भई वन इस देपैथ ऑपाटर आप्शन पानी के अप्शोशन का मार्ग क्या है तो आप सीधा से कहेंगे रूट एयर एपिवलेमा कॉल्डेक्स एंड़ोडर्मिस पैरिसाइकल एंड लास्ट किसके द्वारा होगा जायलम के द्वारा तो मूल रों कॉल्डेक्स की या बल्पुट की कोशिका है फिर एंड़ोडर् इनमस लिए इसका मार्ग है लेकिन दोष्ट हम ये भी देखते हैं कि इस मार्ग में रूटका फोटा है तो कैसे होता है कि इसको मैं बता रहूं कि क्या मार गए कि इसका पैथ है कैसे अप्सक्राइब होगा तो दो तरह के इसके पैथ वार्टन के सबसे पहला है एपोप्लास्ट पर फफ फफ लगाए इस पर वार्टन का एब्ज़ौर्शन होगा मेंब्रेन और बीच में दूसरा होता है सिंप्लास सिंप्लास्ट पैठ्वेश इसमें water absorption होगा षेल मेंब्रेन और स्वाइटोप्लास नियुके बीच में से कैसे होगा ये मैं पता रहूं यह सेल है यह सेल भी है यह सेल और यह सेल मेंब्रेंग इस पानी आएगा यहां से एकलॉर वाटर और इस जगे से चले आएगा यहां पीच मिंचे कि असल neural और स्फेंड बीच में से प्रकारहे नहीं रिर्म से कि और ऑसके द्वारा होता है या विष्रण के द्वारा होता है इस प्रकार का पत जिसके अंदर पर का जो होता है कि वॉठर का यह विष्रण के द्वारा होता है सेकेंड होता है सिम्प्लास्ट पैथवेग सिम्प्लास्ट पैथवेग दो सेल है ए और यह वाल और यह हो जाएगी यहां पर जो वाटर होगा करेगा यह साइटोप्लास्म यह है कि इसमें पानी का माद इसमें से साइटोप्लास्म में होता हुआ अगे और यहां पर पानी का अक्षोशन की क्लिया द्वारा होता है अंताय परासन द्वारा होता है प्रिकाल का पतर जिसमें पानी का अक्षोशन कोशिए की कुलिका की स्था है है कि इसमें آगे पढ़ेंगे क्लेड आप काइस होता है सक्रिय जल आप्साइस अच्टिव और परिशेग जल आप्साइश्वा लूट चाहता हूं कि जो भी मैं आपको पता रहा हूं उसको आप पढ़ें आप उसको एनलाइज करें क्योंकि यह समय आपके लिए बहुत ही इंपॉर्डन समय है यह समय निकलने के बाद दुबारा तो आएगा निए टाइम आपका बोड एक्जाम के लिए कम होता चला जाएगा त लेकिन आपको तैयारी करनी है अदर्वाइस आपको कुछ भी समझ में नहीं आता है थेंक्यों दुबारा थेंक्यों